चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है सर। क्या है इस क्वेश्चन में खास बात, अभी देखते हैं। आपके बुक का ही क्वेश्चन अगेन कहूँगा मैं। कहता है following calculate break even point, सिर्फ ब्रेक इवन पॉइंट निकालना है। Direct material, direct labour, fix cost, variable overhead 100% of direct labour. तो सबसे पहले कुछ बातें मैं आपको बता दूँ। खर्चे जितने होते हैं ना, आपने कॉस्ट शीट किया होगा, कॉस्ट शीट के अंदर सारे के सारे खर्चे कौन से होते हैं, लेबर, ओवरहेड। तो जितने भी वेरिएबल कॉस्ट है, वीसी अगर मैं यहाँ पे लिखूं सर, वीसी क्या होगा सर, वीसी में क्या क्या इंक्लूडेड होगा, तो जवाब है सर वीसी में मटेरियल होता है सर, वीसी में ओवरहेड होते हैं सर, वीसी में लेबर होता है, और any kind of expenses which is fluctuate according to unit, किसी भी तरीके का खर्चा जो यूनिट के हिसाब से बदलता है उसे वीसी का पार्ट मान लेते हैं। तो सर यहाँ पे हमारा मटेरियल तो नहीं है, दे रखा है, मटेरियल कितना है 3 रुपए। ओवरहेड कहता है 100% ऑफ डायरेक्ट लेबर, डायरेक्ट लेबर कितना था 2, तो ये भी 2, यानी 2 और इसका 100% ये हो जाएगा 2। तो वीसी अगर काउंट करें तो क्या आ जाता है 4 और 3 7 रुपए। मुद्दे की बात यह है, सेलिंग प्राइस 10 रुपए है, एसपी दे दिया 10 रुपए, तो आप सीपीयू इजीली निकाल सकते हैं। सर सीपीयू क्या होगा, 10 माइनस में 7 यानी 3 रुपए, यहाँ तक पहुँच गया। कहता है ट्रेड डिस्काउंट देंगे 5%, तो ट्रेड डिस्काउंट हमेशा सेलिंग प्राइस पे दी जाती है, तो यहाँ पे हमारा अब ये बदल जाएगा सर, ये बदल जाएगा सर, माइनस फाइव परसेंट कह रहा है, तो 5% कितना होगा 0.5, that is 9.5 selling price आ गया। सर सीपीयू की बात करें तो अब सीपीयू क्या होगा सर, अब सीपीयू होगा यहाँ पे 7 और सॉरी 7 कह रहा हूं, 9.5 माइनस में 7 दैट इज 2.5, क्या आ गया 2.5। Also determine net profit if sales 10% above break even point. ठीक है सर, ब्रेक इवन पॉइंट से अगर हम सेल्स और ऊपर ले जाते हैं तो प्रॉफिट डिटरमाइन करना हो। सबसे पहले तो ब्रेक इवन पॉइंट निकाल लो sir. Break even point is equal to F C divided by CPU. Sir break even point कितना है हमारा क्वेश्चन में नहीं पता, लेकिन हाँ एफ सी पता है कितने का है सर, 10,000। सीपीयू निकाल लिया हमने 2.5, तो ये क्या आ जाता है सर, ये आ जाता है हमारा दस हजार डिवाइडेड बाय टू पॉइंट फाइव, चार हजार सीपीयू आ गया। आगे कहता है अगर हमारा, और सेल्स की बात करें in the terms of amount, amount में बात करें तो चार हजार इंटू में टू पॉइंट फाइव, नो नाइन पॉइंट फाइव का सेल है, नाइन पॉइंट फाइव, चार हजार नाइन पॉइंट फाइव, ये आ गया सर अड़तीस हजार रुपये। ब्रेक इवन सेल्स है। क्वेश्चन में कहता है कि हमें सेल्स टेन परसेंट अबव करना है ब्रेक इवन सेल्स से, तो ब्रेक इवन सेल्स में हमें सेल्स ऐड करना है सर, ऐड टेन परसेंट करना है सर, तो कितने करने हैं, अड़तीस सौ रुपये का, तो टेन परसेंट ऐड कर दिया तो ये आ गया इकतालीस आठ सौ। कहता है अब बताइए कितना प्रॉफिट कमाएंगे। बहुत सिंपल सी बात है सर, सेल्स है हमारा इकतालीस आठ सौ, तो वीसी क्या होगा सर, इकतालीस आठ सौ यूनिट निकाल लेते हैं डिवाइडेड बाय नाइन पॉइंट फाइव, तो चार सौ चालीस यूनिट का डिटेल जा रहा है यहाँ पे। कुछ बच्चों को समझ में नहीं आ सकता कि चार सौ चालीस यूनिट कैसे निकाल लिया, तो सर मैं यहाँ बता देता हूँ, इकतालीस हज़ार आठ सौ तो रुपए थे डिवाइडेड बाय नाइन पॉइंट फाइव का एक यूनिट है, तो ये आ गया हमारा। तो वीसी बीसी पे आएगा सर, वीसी कितने का था हमारा सेवन, तो चार सौ चालीस इकतालीस आठ सौ डिवाइडेड बाय फाइव, चौवालीस सौ होगा ये, एक चार और होगा जीरो, ठीक है, इंटू सेवन, ये आ गया तीस आठ सौ, माइनस कर देते हैं एक तीस आठ सौ में और भी चीज़ें माइनस करेंगे, एफ सी जो कि है दस हज़ार। चलिए जी प्रॉफिट निकालिए, इकतालीस आठ सौ माइनस तीस आठ सौ माइनस दस हज़ार, तो सर हज़ार रुपये का प्रॉफिट कमाया जाएगा, हज़ार रुपये का। बताइए समझ आया? देखिए जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ डेफिनेटली मैं थोड़ा स्पीड में लेके चल रहा हूँ, काफ़ी छोटे छोटे क्वेश्चन है, आपको ऑब्जर्व करना है मैं क्या कर रहा हूँ, नहीं आता कमेंट में बताइए। और क्वेश्चन जितने प्रैक्टिस करेंगे, ये चैप्टर एक ऐसा चैप्टर है कई बार ऐसा लगता है पता नहीं कहीं से भी कुछ कर रहे हैं सर यार, कहीं से भी। हाँ तो मैं बता दूं इसके अंदर क्या है मेन पॉइंट, जितने प्रैक्टिस, देखिए मैंने भी आपके एज में प्रैक्टिस करी है तभी मुझे आ पाया है, ऐसे आपको भी प्रैक्टिस करना होगा तभी आपको आएगा, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए इसको भी। हाँ जी प्यारे बच्चों, क्वेश्चन देख रहे हैं बोर्ड पे, ठीक है सर, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन।
थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा सर इसे, ठीक है चलिए, ठीक है। देखिए कहता है इलेक्ट्रो कंपनी जो कि दस हजार यूनिट बेचा करता है, समझिएगा बात को, जो कितने यूनिट बेच रहा है दस हजार लास्ट ईयर, और पिछले साल प्राइस था पाँच सौ रुपये का, यानी सर दस हजार यूनिट बेचता था और पिछले साल प्रॉफिट था हमारा था पाँच सौ का, इसका मतलब सर दस हजार इंटू में पाँच सौ करें हम तो टेंटेटिवली देखा जाए तो ये पचास लाख रुपए का पहले सेल किया कर रहा था। कहता है इनके कुछ वेरिएबल कॉस्ट है और सौ पचास और टोटल वेरिएबल कॉस्ट ये है, फिक्स ओवरहेड दो सौ है, तो फिक्स ओवरहेड ना जो पहले का स्टार्टिंग का होता है उसी पे लिया जाता है, जैसे कि दस हजार यूनिट है ना, इसी के ऊपर फिक्स ओवरहेड निकल जाएगा दो सौ, यानी बीस लाख रुपए। बीस लाख ही आएगा ना, बिल्कुल हाँ बीस लाख रुपए, ठीक है। टोटल कॉस्ट वगैरह दे रखा है आपको, इससे कोई लेना देना है नहीं टीसी से। कहता है कंपटीशन होने की वजह से सेल्स हमारा रिड्यूस हो जाता है चार सौ पच्चीस, यानी जो पाँच सौ रुपए का सेल है ना वो कितना हो जाता है चार सौ पच्चीस रुपए। अज्यूमिंग वेरिएबल कॉस्ट हमारा चेंज नहीं होगा, कि कॉस्ट में कोई चेंजेस नहीं, assume there that will be no change in the costs, costs का मतलब इन सभी को जोड़ के कहा गया। Find out the sales should be ensure the profit last year. बोलता है भैया जितना हम लास्ट ईयर प्रॉफिट कमाते थे ना उतना ही अब भी कमाना चाहते हैं, प्राइस रिड्यूस होने के बाद भी, तो कितने हमें सेल्स को बढ़ाना है। तो सबसे पहले तो सर हम लास्ट ईयर वाली की प्रॉफिट की निकाल लेते हैं, तभी तो कंपेयर कर पाएँगे हम। अगर मैं लास्ट ईयर को निकालूं तो इस साइड में कर दूँगा मैं लास्ट ईयर और इस साइड में ये है last year, last year sir last year में मैं थोड़ा सा फॉर्मेट भी कर दूँ, बच्चे बोलेंगे सर इसका फॉर्मेट तो बता ही नहीं रहे आप, बस करे जा रहे हो धड़ल्ले से। तो सर जो प्रॉफिट या प्रॉफिट जो करते हैं निकालते हैं, मैंने वो तो रफली किया, लेकिन अब मैं जो बता रहा हूँ आपने ऐसे एग्जाम में करके आना है अच्छे से थोड़ा। चलिए पर्टिकुलर अमाउंट। और सर यही चीज़ हम इधर भी रख लेंगे ना, तो इसकी कॉपी कर ली जाए, एक कर लिया लो जी कॉपी, इसको इधर ले गए एक। चलिए सर सेल्स जो है लास्ट ईयर सेल्स था दस हज़ार यूनिट और पचास का पाँच सौ का, तो सर पचास लाख का सेल था। सर लास्ट ईयर का वीसी जो होगा, यूनिट तो दस हज़ार ही रहेंगे, लेकिन वीसी था वन सेवेंटी फाइव का, वन सेवेंटी फाइव, तो दस हज़ार इंटू वन सेवेंटी फाइव सत्रह लाख पचास हज़ार। और लास्ट ईयर का एफसी जो था दस हज़ार यूनिट इंटू में टू हंड्रेड, यानी सर बीस लाख। तो माइनस कर देंगे इन सभी को, तो बचेगा क्या सर? प्रॉफिट आ जाएगा सर, प्लस बीस लाख माइनस में पचास लाख, तो बारह लाख पचास हज़ार प्रॉफिट कमाया करते थे। लास्ट ईयर कितना प्रॉफिट कमा रहे थे हम? बारह लाख पचास हज़ार। अब हालांकि हमारा सेलिंग प्राइस डाउन हो गया, हालांकि सेलिंग प्राइस हमारा डाउन हो गया, तो हम बारह लाख पचास हज़ार ही कमाना चाहते हैं, तो कितने यूनिट बेचे? तो पहले तो कुछ कैलकुलेशन का पार्ट है तो इसे हटा देते हैं, ठीक है, कुछ कैलकुलेशन का पार्ट बताना है आपको तो इसे हटा दिया। सर सेल्स क्या होता है? Sales is equal to VC plus FC plus profit. हमें सेलिंग प्राइस पता है, लेकिन कितने यूनिट और बेचने हैं। आप एक चीज़ बताइएगा, कमेंट में भी जवाब दीजिएगा कि अगर हम पहले पाँच सौ में बेचते थे तो बारह लाख पचास हज़ार कमा रहे थे, अब सेलिंग प्राइस रिड्यूस हो गया, हमें बारह लाख पचास हज़ार ही कमाना है, तो हमें सेल्स बढ़ाना पड़ेगा या घटाना पड़ेगा? तो जवाब है सर बढ़ाना पड़ेगा सेल्स, क्योंकि भैया सस्ता हो गया, ज़्यादा बढ़ाओगे फिर उस प्रॉफिट पे पहुंच पाओगे। तो हमें पता है कि सेल्स को कितना रखना है, सेल्स को रखना है चार सौ पच्चीस, यूनिट नहीं पता तो लेट कर लो, लेट यूनिट, तो चार सौ पच्चीस एक्स, वीसी यूनिट नहीं पता तो वीसी कितने का चेंज नहीं है वन सेवेंटी फाइव एक्स, एफसी तो बीस लाख ही रहेगा। सर प्रॉफिट पता है प्रॉफिट पता है सर, प्रॉफिट कितना है सर? प्रॉफिट बारह लाख पचास हजार ही रहेगा। यहाँ से इजीली x की वैल्यू निकाली जा सकती है, ठीक है। तो x को एक साइड कर देते हैं हम, तो सर x को अगर एक साइड कर देंगे तो ये आ जाएगा एक सौ पचहत्तर चार सौ पच्चीस, माइनस कर देता हूँ डायरेक्टली मैं, फोर ट्वेंटी फाइव माइनस में one seventy five two fifty x, और ये आ जाएगा हमारा thirty two lakh fifty thousand. Sir x is equal to thirty two lakh fifty thousand divided by two fifty, ये आ गया तेरह, थ्री फिफ्टी, तेरह हज़ार। यानी सर सिंपल सी कहानी है, तेरह हज़ार और यूनिट बेचेंगे तो प्रॉफिट सेम रहेगा। बच्चे बोल सकते हैं सर इसको प्रूव भी करके दिखा दीजिए, ठीक है सर प्रूफ भी कर देते हैं। प्रूफ करने के लिए बोला जा सकता है तो यहाँ प्रूफ करते हैं। वैसे तो मेरा मन था टेबलर फॉर्म में करने का, लेकिन जगह की कमी की वजह से मैं नॉर्मल कर रहा हूँ। सेल्स कितना होगा सर? तेरह हज़ार यूनिट इंटू में चार सौ पच्चीस। वेरिएबल कॉस्ट क्या होगा? तेरह हज़ार यूनिट इंटू में one seventy five. Fix cost क्या होगा सर? बीस लाख। और प्रॉफिट क्वेश्चन मार्क रख देते हैं, यही तो निकालना है प्रूव करने के लिए। तो जब इन सब को सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा प्रॉफिट बारह लाख पचास हजार। समझे? तो ये bcom में भी आया हुआ आपके क्वेश्चन है, तो वो सारी चीज़ें हम कर रहे हैं। चलिए नोट कर लीजिए फटाफट।